Hello students, now we are going to cover the next module which is module number 13 for our course of Introduction to Data Science. इस कोर्स में हम इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स उसको कवर करेंगे। लास्ट में हमने डिस्क्रिप्टिव को किया, अब हम इन्फ्रेंशियल को करेंगे और फ्यूचर में फिर हमारा जो मोस्टली फोकस होगा वो that will be जो बाकी एरियाज भी हम इसके कवर करेंगे इन अंडर डिफरेंट टॉपिक्स, उनको हम इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स से ज़्यादा रिलेट करेंगे, क्योंकि इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स is जो हमारा, आप दूसरे जो मॉड्यूल हैं उसमें भी हम ये चीज़ें डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम inferential statistics is linked with data science और उसको यूज़ करते हुए हम क्या क्या कर सकते हैं डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ में। तो इसलिए इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स को जो है ना अंडरस्टैंड करना बहुत ही, it is more, I would say rather it is critical. Descriptive statistics को हमने अंडरस्टैंड किया, हमने डिस्कस किया, उसकी एक अपनी इम्पोर्टेंस है, लेकिन जो एनालिटिक्स के पर्सपेक्टिव में विद you know जो हमारा ओवरऑल एक इकोसिस्टम है एनालिटिक्स का, उसके अंदर डिस्क्रिप्टिव जो एनालिसिस है उसकी बड़ी ही इम्पोर्टेंट पोजीशन है। बट अगर हम डेटा साइंस की तरफ जाएं तो इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स या statistical inference that is more important, क्योंकि जो इंशाल्लाह आप बाकी मॉड्यूल में ये चीज़ें जब देखेंगे, हम पाइथन को स्टडी करेंगे, डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को करेंगे, एल्गोरिदम्स करेंगे जो कि हमारे इसमें यूज़ होते हैं, तो then you will realise, आप इसको फिर उस वक्त ज़्यादा अच्छे तरीके से अप्रिशिएट कर सकेंगे कि ये जो अपना स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस है ये कितना इम्पोर्टेंट है और इसका हमारी ज़िंदगी में, हमारी सोसाइटी में, हमारी इकोनॉमी में कितना बड़ा रोल है, जो कि आज और आज से ज़्यादा आने वाले दिनों में it is becoming more and more important. इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस का, वो बेसिकली ये है कि हमने डिफरेंट एग्जांपल्स ली, फ़र्ज़ करें हमने मरदमशुमारी की बात की, हमने सर्वेज़ की बात की, तो मरदमशुमारी तो दस साल में एक दफ़ा हो गई। अब इन बिटवीन जैसे पाकिस्तान जैसे कंट्रीज़ में जहाँ पे पॉपुलेशन का जो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो उसके चैलेंजेस बहुत जल्दी जल्दी, अगर हम गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव से देखें तो चैलेंजेस बड़ी जल्दी चेंज होते हैं। तो उसके लिए फिर गवर्नमेंट क्या करती है, वो सर्वेज कंडक्ट करती है। सर्वे क्या होता है कि वो एक पर्टिकुलर सेट ऑफ डेटा को एड्रेस करते हैं, उससे डेटा लेके उसके ऊपर वो अपना स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस अप्लाई करते हैं और उसकी बेस पे फिर जनरलाइज करते हैं कि अच्छा ये मैंने एक शहर का या किसी एक यूसी का डाटा लिया, उसके ऊपर मैंने कोई स्टडी की, मैंने फ़र्ज़ करें आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन है कि हमारे पाकिस्तान में इस वक्त बहुत बड़ा मसला है, ऐसे हमारे करोड़ों बच्चे हैं जो कि स्कूलों, जिन्होंने स्कूल की शक्ल नहीं देखी या वो प्राइमरी तक मैक्सिमम गए और उसके बाद में उन्होंने स्कूल छोड़ दिया। अब अगर गवर्नमेंट ने ये पता करना है कि जी ये बच्चे बच्चे कितने हैं, इनको कैसे रीच करना है, तो it's a huge challenge. सबसे पहले तो उनको काउंट करना ही बहुत बड़ा चैलेंज है। तो उसके लिए फिर ये करते हैं या इस तरह की सिचुएशंस को हैंडल करने के लिए कि वो सर्वे करती है government in targeted cities, targeted UCs, villages, और वो ये देख लेते हैं कि जी अच्छा ये मैंने जो पॉपुलेशन थी उसमें से मैंने एक सैंपल लिया, दस यूनियन काउंसिल से मैंने ये किया, उसकी बेस पे मैं इसको इंटरप्रेट करके तो मैं ये बता सकता हूँ कि अगर मेरे हज़ार में से दो अपना दो सौ बच्चे स्कूल नहीं गए तो इसका मतलब कि मेरे एक करोड़ में से या दस करोड़ में से मेरे इतने बच्चे जो हैं वो दो करोड़ बच्चा वो स्कूलों से बाहर है आज तक। तो इस तरह से बेसिकली ये हम इसमें ये करते हैं कि एक सैंपल लेते हैं, उसको स्टडी करते हैं, उसके बाद फिर हम स्टडी करके जो पूरी हमारी पॉपुलेशन है उसके ऊपर हम वो रिज़ल्ट इम्पोज करते हैं। हम फिर ये एज्यूम करते हैं, basically that is based on assumption. फिर इसके अंदर जो एक्सेप्शंस आती हैं, जैसे हमने स्टैंडर्ड डेविएशन की बात की, वेरिएंस की बात की, कि अगर ये मैंने कोई कंक्लूजन ड्रॉ करनी है तो मैं ये कहता हूँ कि ये जो मेरी कंक्लूजन है that is 95% correct, तो that is how it is. फिर इसमें हाइपोथेसिस टेस्टिंग होती है। ये इंशाल्लाह ये चीज़ें हम अगले जो हमारे लेक्चर्स होंगे उनमें हम इनको स्टडी करेंगे सारा। हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्या होती है, नल हाइपोथेसिस क्या है आपका, फिर आपने उसके ऊपर कंक्लूजन कैसे ड्रॉ करनी है, आपने जो डिफरेंट स्टैटिस्टिकल मॉडल्स हैं वो किस तरह से आपने अप्लाई करने हैं और उसकी बेस पे फिर आपने अपनी प्रिडिक्शंस कैसे करनी है। इसमें बेसिकली हम करते ही हैं कि रैंडम सैंपल सेलेक्ट करते हैं ताकि आपका जो उसके अंदर बायस ना आए। मैं ये ना करूँ कि मैं अपनी मर्ज़ी की जाके चार यूनियन काउंसिल से डाटा कलेक्ट करके उसके ऊपर कोई डिसीजन दे दूँ, उसके ऊपर कोई फोरकास्टिंग करूँ, तो इस तरह का जो डाटा होता है वो बायस हो जाता है। तो हमने कोशिश ये करनी है कि हमारा जो डाटा है वो बायस ना हो और अनबायस्ड डाटा हो ताकि हमें एक अच्छा रिजल्ट मिल सके। इसी की फिर और भी प्रोबेबिलिटी वगैरह भी इसके अंदर यूज़ होती है कि क्या प्रोबेबिलिटी है जो मैंने अपना डाटा कलेक्ट किया वो ठीक है नहीं ठीक, फिर उसकी डिस्ट्रीब्यूशन है। तो there are different ways of inferential statistics. इसमें फिर हमारे पास जो डिफरेंट टूल्स हैं इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स, इसके अंदर कंप्लीट जो है ना हमारे मॉडल बनते हैं बेसिकली स्टैटिस्टिकल मॉडल। जो एक हमारा मॉड्यूल है specially which is focused on applying statistical models, कि आपने स्टैटिस्टिकल मॉडल को रियल वर्ल्ड एग्जांपल्स में किस तरह से आपने उसको यूज़ करना है। कि इसके अंदर जैसे हाइपोथेसिस टेस्टिंग है, एनोवा है, एनालिसिस ऑफ वेरिएंस, जो वेरिएंस आता है उसके पीछे क्या रूट कॉज है। फिर इसके अंदर अगर मल्टीपल फैक्टर्स हों आपके पास तो फिर एनालिसिस ऑफ कोवेरिएंस आ जाता है। इस तरह मल्टीपल हमारे बेशुमार टूल्स हैं, बेशुमार डिस्ट्रीब्यूशंस हैं जो कि हम यूज़ करेंगे, बट यू विल लर्न ये चीज़ें इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता जैसे आप हम दूसरे मॉड्यूल्स में जाएंगे, आप अपने इसी पूरा ये जो आपका कोर्स है Introduction to Data Science, इसके दूसरे जो सब्जेक्ट्स हैं आप उनको देखेंगे तो चीज़ें फिर आपके लिए अनफोल्ड होती रहेंगी स्टेप बाय स्टेप।
इसकी एग्जांपल है, जैसे मैंने कुछ एग्जांपल्स ऑलरेडी आपको दी भी हैं कि एक सैंपल की बेस पे, जैसे ये आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की मैंने एग्जांपल दी है, इसी तरह किसी स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट की हम बात कर सकते हैं, किसी बीमारी की बात कर सकते हैं। तो बेस्ड ऑन दैट आप एक पॉपुलेशन से एक डाटा कलेक्ट करते हैं, उसके ऊपर स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस के मॉडल अप्लाई करते हैं और फिर आप एक फोरकास्ट करते हैं कि बेस्ड ऑन दिस डेटा मेरा जो फ्यूचर है वो इस तरह का हो सकता है। फिर उसके लिए फिर आप प्लानिंग करते हैं कि अच्छा अगर खुदा ना खास्ता ये फ्यूचर जो है वो अच्छा नहीं है तो मैंने उसको कैसे बचाना है, कैसे मैनेज करना है, और अगर अच्छा है तो उसको और अच्छा हमने कैसे करना है। It is applicable all around the world. आप अपने घर से शुरू होकर कंट्री में देखें, अपने डिपार्टमेंट में देखें, हर जगह आप इन चीज़ों को अप्लाई कर सकते हैं। ये एग्जांपल है अगेन एक पॉपुलेशन और सैंपल की, total number of voters in a constituency और सर्वे पोल्स होते हैं ना, जैसे ओपिनियन पोल्स होते हैं, कुछ लोगों को वो सैंपल भेजते हैं क्वेश्चन और उसकी बेस पे वो कहते हैं जी अच्छा फलां जो लोगों का ट्रेंड है आजकल फलां पार्टी की तरफ है या फलां लीडर को लोग पसंद करते हैं या नहीं करते। तो basically opinion poll is a sample of the large you know जो आपके जनरल इलेक्शंस होते हैं। एक और चीज़ है इसमें इंपॉर्टेंट कि क्योंकि हम सैंपल और पॉपुलेशन की बात करें तो जब आप आगे जाएंगे अपना, जब आप फिजिकली डाटा को मैनेज करेंगे, डाटा को डील करेंगे, तो देयर डिफरेंट नोटेशंस हैं जो कि आपको पता होना बड़ा ज़रूरी है। जैसे कैपिटल एन है तो वो पूरा पॉपुलेशन के साइज़ को वो रिप्रेजेंट करता है और स्मॉल एन सैंपल के साइज़ को रिप्रेजेंट करता है। इसकी एग्जांपल ये कि अगर पूरे मुल्क की हम पॉपुलेशन देखें पाकिस्तान की, अगर वो 20-22 करोड़ है तो लाहौर की जो पॉपुलेशन है वो अगर इसमें 1.5 करोड़ है तो लाहौर जो है वो रिप्रेजेंट करता है स्मॉल एन, और जो पूरे पाकिस्तान को दैट इज़ कैपिटल एन। इसी तरह फिर इसके अंदर सिग्मा आ जाता है, आपका म्यू आ जाता है जो कि मीन को रिप्रेजेंट करता है, और इसी तरह फिर आपकी जो परसेंटेजेस हैं उसके भी डिफरेंट, बेसिकली आप पाई यूज़ करते हैं, पी यूज़ करते हैं, ये डिफरेंट नोटेशन है क्योंकि जब आप जाके प्रैक्टिकली फार्मूले लिखेंगे, उन फार्मूलाज को आप अप्लाई करेंगे रियल वर्ल्ड डेटा पे या इवन आपका सिंथेटिक डेटा पे भी, तो you should be able to differentiate कि ये क्या डाटा ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो with this we are like reaching towards end of our this module and I will see you in the next module.